Water viruses, virus क्या होता है पता है? वायरस क्या है, लिविंग है कि नॉन लिविंग है?
Non-living outside the body, living inside the body.
तो एक्चुअली अभी तक जो है ये, ये इसका आंसर मिला ही नहीं है, ठीक है। तो virus <clears throat> in biological term they are considered neither living nor non living, ठीक है। क्यों लिविंग नहीं है? क्योंकि वो सेल का स्ट्रक्चर उसमें नहीं है, ठीक है ना। माइटोकॉन्ड्रिया नहीं है, है ना, साइटोप्लाज्म नहीं है, न्यूक्लियस नहीं है, है कि नहीं। और लिविंग क्यों है? क्योंकि रिप्रोडक्शन कर लेता है, ठीक है। तो they do not live freely in nature, can live only inside, है ना। एक वेरी स्मॉल, बहुत स्मॉल है, made up of nucleic acids and proteins, ठीक है। तो वायरस के अंदर जो है जेनेटिक मटेरियल रहता है, दिख रहा है क्या, न्यूक्लिक एसिड है। They are visible only through an electron microscope. They do not live freely in nature, they can live only inside other cells. They take over the metabolism of their host cell in their own favor, producing more viruses and usually killing the host cells. ठीक है, देखिए ध्यान से, ये जो है ऊपर का ये प्रोटीन है, ठीक है, प्रोटीन से बना हुआ है, और अंदर में जो है जेनेटिक मटेरियल है। क्लियर है क्या? ये जेनेटिक मटेरियल जो है ये ट्रांसफ़र कर देता है दूसरे में। क्लियर है क्या? ठीक है, बहुत ही सिस्टमेटिक प्रोसीजर से एकदम ट्रांसफ़र कर देगा जेनेटिक मटेरियल। ठीक है, दिख रहा है क्या? यस और नो? यहाँ पे भी देखिए, ठीक है, ये देखिए, ये एक बैक्टीरिया है, इस बैक्टीरिया के ऊपर बहुत सारा वायरस है लगा हुआ, दिख रहा है? क्लियर है क्या? यस और नो? और ये जो है जेनेटिक मटेरियल अपना ट्रांसफ़र कर दिया। क्लियर है क्या? ठीक है, ऐसा है। तो एक्चुअली क्या होता है कि अब उसके बाद क्या होगा पता है, जब इसने अपना जेनेटिक मटेरियल ट्रांसफ़र कर दिया तो वो जो सेल है ना, वो सेल पूरा इसका सबॉर्डिनेट बन जाता है, इन वन सेंस स्लेव बन जाता है। और वो सेल क्या करेगा पता है, वो सेल जो है इस वायरस का अलग-अलग पार्ट्स बनाएगा, ठीक है, टेल, हेड, कॉलर, ये तीन चीज़ होता है, ठीक है, सब कुछ बनाएगा। और उसके बाद फिर क्या करेगा, सबको असेंबल करेगा और नया वायरस बनाएगा।
और फिर सेल जो है मर जाएगा, और मरने के पहले तक जो है अच्छा खासा वो वायरस बना दिया है। अब वो वायरस जो है जाएगा दूसरे सेल को अटैक करेगा, और फिर इंसर्ट किया जेनेटिक मटेरियल, पूरा उसको कैप्चर कर लिया, एनस्लेव्ड कर लिया, और फिर से जो है वो क्या किया, बहुत सारा वायरस बना दिया। तो सेल्स मर रहे हैं, वायरस बढ़ रहे हैं, और ये वायरस जो है दूसरे सेल्स को भी अटैक कर रहे हैं, है ना, वो क्वाइट कॉम्प्लेक्स है ना। और वायरस को मारना इज़ वेरी डिफ़िकल्ट। क्यों डिफ़िकल्ट है? क्योंकि इसको ना, ना ही ऑक्सीजन, ना ही कुछ खाना चाहिए, कुछ नहीं चाहिए इसको जिंदा रहने के लिए, ठीक है। In fact viruses can be crystallized also, सुने होंगे आप। क्रिस्टलाइज का मतलब क्या है कि ऐसे रख दो वायरस को, है ना, सौ साल हज़ार साल, उसके बाद फिर आओ तो, है ना, फिर उसको किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म में डाल दो, फिर से एक्टिव हो जाएगा। गेटिंग? तो actually viruses are very complex and they are very very small. So now there, so therefore जो डिजीज़ होगा वायरस के कारण वो भी अच्छा खासा कॉम्प्लेक्स होगा। क्लियर है क्या आपको? समझ में आ रहा होगा कि ये जो लिखा हुआ है, they take over the metabolism of their host cell, समझ में आया? In their own favour, producing more viruses and usually killing the host cell. Host cell को मार दिया और नया वायरस प्रोड्यूस कर दिया, है ना, खतरनाक। The viruses can be cultured on living tissue in the laboratory, ठीक है, ये हम लोग ग्रो भी कर सकते हैं, and can be crystallized and stored on the shelf. The viruses are very specific, highly specific. They attack only one kind of host and only certain tissues. For example, the virus of myxomatosis, which is fatal to rabbits, has no effect on man, and similarly the rabbits do not catch the common cold and flu. But there are some exceptions. The rabies virus normally affects the dog and its relatives, but it can even cause the death disease in humans, frequently leading to death. Virus is like a gene with no cell of its own. इसके पास सेल नहीं है, जीन है इसके पास। It dictates the host cell. तो होस्ट सेल को बताता है ना, कमांड देता है to produce more of its own kind of virus particles only. The host cell ultimately dies and the liberated virus particles attack new host cells. है ना, एक हो गया अपने आप चला गया। समझ में आया? Yes or no? Common viral diseases, ठीक है, तो polio, common cold, influenza, smallpox, mumps, rabies, है ना। The syllabus, uh, specifies only the following three diseases: AIDS, chickenpox and hepatitis. Rabies Day 8 September. AIDS, तो ये, ये भी एक वायरस है और बहुत ही तेज़ी से बढ़ रहा था, अभी भी बढ़ रहा है। In India alone it is estimated there are more than twenty lakh, two lakh. तो ये शायद थोड़ा ओल्ड एडिशन होगा, ठीक है, इसीलिए यहाँ पे कम। The disease is spreading at an alarming rate and it is no cure as yet and no vaccine so far. The disease is almost fatal. तो मतलब कि एड्स है तो भैया मरेगा ही। People in the age group 20 to 39 are more susceptible to getting AIDS. It's the last stage of HIV infection. तो बेसिकली वायरस इन्फेक्ट किया उस आदमी को और धीरे धीरे क्या हो गया कि उसका immune system tata bye bye हो गया, अक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, ठीक है। अब जब उसका इम्यून सिस्टम पूरा डिफिशियंट हो चुका है तो वो हो गया ना last stage. The causative germ of AIDS is a virus named HIV. It is, it has been detected in body fluids like blood, semen, saliva, tears, urine. It attacks the immune system. There is the cells that can fight against infections, and the patient suffers seriously from even minor infections or other diseases. तो बेसिकली क्या होता है, जैसे कि अगर किसी को एच आई वी हो गया और उस बेचारे को कोल्ड हो गया तो जाएगा ही नहीं उसका कोल्ड कभी, और इनफैक्ट वर्स होता रहेगा, ठीक है। अब उसको हल्का सा है ना कुछ भी है ना फंगल इन्फेक्शन हो गया है ना, थोड़ा सा स्किन पे है ना रैशेस जो भी है, वो और सीवियर होता रहेगा और बढ़ता रहेगा, क्योंकि उसको रोक, रोक ही नहीं पा रहा है उसका बॉडी, ऐसा हो जाता। तो इसीलिए जो है, जिन लोगों को हो जाता है थोड़ा सा अपना लाइफ बढ़ाने के लिए, आ, वो लोग क्या करते हैं, वो लोग सेक्लूजन में चले जाते हैं, ठीक है ना। सेक्लूजन मतलब कि एक ऐसा रूम में रहेंगे जहाँ पे है ना लाइक बहुत ही है ना, एकदम लाइक है ना ट्राई करेंगे कुछ है ना, एयर प्योरीफायर हो है ना, बार बार, लेकिन ऐसा जगह जहाँ पे जर्म्स ज़्यादा नहीं हो, ठीक है, जो कि एक्चुअली ऐसा होता ही नहीं है, कहीं पे हम हमेशा कहीं ना कहीं होता है, लेकिन हाँ दे ट्राई है ना टू do that, ठीक है। और जो है छोटा सा भी चीज़ जो है बड़ा हो जाएगा। Even cancers appear when the immune system fails, ठीक है। दूसरी चीज़ है कि इसका, अ, जो है ये सिम्टम्स, अ, बहुत अनप्रडिक्टेबल है, इन द सेंस कि किसी को जो है किसी में एक साल में दिख जाएगा, किसी में पाँच साल के बाद दिखेगा, ठीक है। तो, अ, the incubation period, that is the time receiving the infection, the appearance of symptoms may be even be more than 10 to 12 years. तो हो सकता है कि 10 इयर्स बिफोर उसको वायरस आया हो और अभी उसका सिम्टम दिख रहा है, और उस समय तक वो ऑलरेडी कितने लोगों को वायरस दे दिया।
ठीक है। During this period, the infected persons show positive results for HIV and they are popularly called HIV positive. Most individuals when AIDS is fully developed, they die within 3 years. ठीक है, 3 साल में. From other infections or even from cancer. Sometimes during this period, they may include swollen lymph nodes, fever. इसका डेथ बहुत सीवियर होता है, लाइक एक एक करके ऑर्गन्स फेल करते हैं और बहुत सीवियर धीरे धीरे। ट्रांसमिशन ऑफ एड्स, तो बेसिकली एड्स वायरस पाया कहाँ जाता है? ब्लड, सीमेन, सलाइवा, टीयर्स और यूरिन। ठीक है, इसके टच में आ गए, हो गया। Sexual intercourse between a man and a woman when any of the two is infected. The virus occurs in the fluids of the reproductive passage. Prostitution is the biggest source of the spread of the infection. Safest is the single partnership, wife and husband relationship. ठीक है, या होमो बेसिकली जिसके पास है उसके फ्लूइड के टच में आए वो हो जाएगा। कंटेमिनेटेड ब्लड ट्रांसफ्यूजन्स, ठीक है, किसी का ब्लड ले लिया वो भी एच आई वी पॉजिटिव था, हो गया। तो लेकिन आजकल जो है ब्लड किसी का लेने से पहले उसका चेक कर लेते हैं, है ना, वो पॉजिटिव एच आई वी पॉजिटिव है कि नहीं। Some children, ठीक है, in many situations the patients have to be given blood transfusion as an excessive bleeding resulting from injury or during surgery. Some children are born with the disease thalassemia with defective hemoglobin of the blood. Such children have to be given regular blood transfusion, usually every 3 to 4 weeks, and very often the blood transfused is from professional donors. Such children run the risk of getting AIDS. According to the new publi-, news published in one of the hospitals alone, 45 of the 64 thalassemia children in the age group were found to be HIV positive. ठीक है, 1995 का बात है। आजकल लेकिन बहुत ही प्रिकॉशंस हैं, है ना। इवन रक्तदान भी कोई देने जाता है तो पूरा चेक करके ही लिया जाता है। मदर टू चाइल्ड ट्रांसमिशन भी होता है। The germ from the infected mother may cross through the placenta and reach the embryo in the womb. लेकिन ये जो है, अ, placenta is actually very secure place, ये भी है, ठीक है, तो इसीलिए मे लिखा है, है ना, it will ऐसा नहीं लिखा। और फिर क्या है, फोर्थ है जो ड्रग्स है ना, तो बेसिकली उसमें भी क्या होगा, फ्लूइड का ये होता है, है ना। तो injection needles if shared by one, uh, more than one person may introduce the virus from one individual to another. Next हो गया chicken pox, commonly contagious disease occurring mainly in children but can also affect adults. Disease spreads quickly by close contact with an infected person. Its symptoms are highly irritating rashes appear on, ठीक है, अब ये आपको याद करना पड़ेगा। Uh, appear as a pink spot and rapidly changes to watery blister. Blister gradually shrivels up and soon dries, forming scabs. This time it's an infection. ठीक है, ट्रीटमेंट क्या है? Bed rest, keeping the rashes clean and dry, do not prick the blister. Prick कीजिएगा तो क्या होगा, उसके अंदर जो वायरस है वो स्प्रेड होगा।
ठीक है, lotion can be applied to reduce itching. Vaccination of live attenuated vaccine containing varicella is given to children of the age 12 to 18 months for active immunization. Last है hepatitis. This disease is caused by 5 strain, इसीलिए आप सुने होंगे hepatitis A, B, C. Actually पता है इवन एड्स में भी ऐसा ही होता है। एड्स में जो मेडिसिन अभी खा रहा है वो आदमी, ठीक है ना, थोड़े दिन के बाद वो इनफेक्टिव हो जाता है। पता है क्यों? क्योंकि वायरस जो है ना वो इवॉल्व कर गया। वायरस को पता है अच्छा अभी ये मेडिसिन ये लोग खाता है जिससे हम कंट्रोल में, तो वो भी इवॉल्व कर लेता है अपने आप को। ऐसा है। तो यूजुअली जो मेडिसिन दिया जाता है that is a combination of पाँच छः मेडिसिन जो है, है ना, जो इवॉल्व किया है ना वायरस, तो पाँच छः मेडिसिन जो पिछला जो चला है वो दिया जाता है, ताकि हो सकता है उसमें से एक भी चल जाए, ताकि वो वायरस उसके अंदर कंट्रोल्ड रहे। The virus causes inflammation of the liver, transferred by contaminated food, water, contaminated syringes and blood transfusion. Hepatitis A virus is an incubation period of 14 to 45 days, most common in children and young adults, mainly transmitted by contaminated blood, food and water. B का incubation period ये आप याद कर लीजिएगा, mainly transmitted through contaminated syringes and transfusion equipment. It can produce cirrhosis of the liver and possibly cancer of the liver. Cirrhosis, cirrhosis मतलब क्या होता है कि लिवर का जो है, अ, है ना, वहाँ पे सेल्स वगैरह जो है मल्टीप्लाई करने लगते हैं, एक्सेसिवली मल्टीप्लाई करने लगेगा, ठीक है। तो जब एक्सेसिवली मल्टीप्लाई करेगा तो क्या होगा, तो कैंसर से प्रॉब्लम क्या होता है, अब वहाँ का जो है प्योर न्यूट्रिशन है ना, जो ब्लड ला रहा है न्यूट्रिशन और ऑक्सीजन ला रहा है, अब वो कैंसर सेल्स खा लिया तो लीवर के सेल के पास बचा क्या, बचता ही नहीं, बेचारा लीवर का सेल ऐसे मर जाता है। तो धीरे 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 जो है ये हो जाता है। Hepatitis C and D viruses are similar to the B virus in methods of transmission and affect the, the liver. Symptoms are high temperature, headache, है ना, et cetera, et cetera. Treatment is bed rest until fever is settled. Take high calorie diet, limited or no protein and fat. Wash hands after handling patient's bed pan and clothes. ठीक है, अब ये यस और नो ये देख लीजिएगा। How do the viruses differ from bacteria? बहुत डिफरेंस है वायरस का बैक्टीरिया में, ठीक है ना। सबसे पहले तो virus very small, bacteria is large. In fact bacteria जो है वो वायरस से अफेक्ट हो जाता है। हम लोग देखें ना, वो बैक्टीरियोफेज जो था वो क्या था, वायरस था जो कि बैक्टीरिया को अफेक्ट करता। Virus is non cellular, bacteria is single cell. They have no metabolism, कोई भी वायरस के अंदर रिएक्शन वगैरह नहीं चल रहा है, बैक्टीरिया के अंदर है। They take no food by any method, virus कुछ खाना ही नहीं खाता।
बैक्टीरिया को तो भाई खाना पड़ता है। They do not grow and do not divide, they grow in size and divide to produce more. They can be crystallized, it cannot be crystallized. They command the host cell to produce virus. तो वायरस खुद से प्रोडक्शन नहीं कर पाता। Bacteria they self reproduce. All produce diseases in man, animals और प्लांट्स। बैक्टीरिया जो है कुछ हार्मलेस रहेगा, कुछ यूजफुल भी रहता है, एंड सम डिजीज प्रोड्यूसिंग, ठीक है। तो कुछ यूजफुल भी होता है बैक्टीरिया, ठीक है ना। इसीलिए ज़्यादा भी साफ सुथरा रहना अच्छा चीज़ नहीं है, है ना। जैसे कि कुछ कुछ रहता है ना एडवर्टाइजमेंट, 99.9% जर्म्स खत्म, अरे भैया तो अच्छा ही चला गया एंडिंग, है ना। तो जो यूजफुल है उसको भी मार देता है, दैट्स नॉट गुड, ठीक है। This is disease cause.